आप देख रहे हैं दखल न्यूज 2019 में चांग के लिए छलांग लगाने वाला भारत भले ही विक्रम लेंडर की सफल लेंडिंग नहीं करवा पाया हो लेकिन इस साल इसरो फिर यही कोशिश करने वाला है इसकी पुष्टी खुद इसरो चीफ के सिवन ने की है भारत 2020 में चंद्रियान 3 लांच करेगा केंद्र ग्रह राज्यमंत्री जेतेंद्र सिंग ने यह जानकारी देते हुए बताया कि इस पर चंद्रियान 2 से कम लगताएगी उन्होंने कहा चंद्रियान 2 को विफल कहना सही नहीं है इससे हमने बहुत कुछ सीखा है चंद्रमा की सतह पर पहुचने का भारत का यह पहला प्रयास था इस रोचीफ के सिवन ने नए साल के पहले ही दिन मीडिया से बात करते हुए इस मिशन की पुष्टी की है और कहा है कि चंद्रियान 3 पर इस रोग काम कर रहा है हमने चंद्रियान 2 में अच्छी प्रगति दिखाई भले ही हम चांग की सतहा पर सफलता पूर्वक नहीं उतर पाए लेकिन चंद्रियान 2 का ओर्बिटर अब भी काम कर रहा है और अगले साथ साल तक यह काम करता रहेगा जिससे कई तरहा का डेटा मिलेगा इसरोचीफ ने यह भी बताया कि सेकंड स्पेस पोर्ट के लिए जमीन अधिग्रहन शुरू हो चुका है और यह तमिलनादू के थूथू कूडी में इस्थित होगा After a long time, I thought that it is my duty to meet you on the first day itself. At least our aim is to tell you what really we have achieved in 2019 and what we are targeting for 2020. That is our aim. And if you are seeing that in 2019 our strategy mainly was to expansion program. We wanted to expand the ISRO horizontally. That is my aim, first strategy we adopted and the second strategy we adopted in 2019 was the capacity building and outreach program. These are the second target we aimed for 2019. And the third one is, that is the reduction of the physical work in the ISRO and how to make industry to get into the loop. That is the third part. Fourth part is mainly the development and conventional launches and other things. There is new developments. That is the fourth part. दिल्ली में नागरिक्ता संशुधन कारून के खिलाफ हुए प्रदर्शनों के दौरान हिंसा के मामले में आरोप प्रत्यारोप का दौर तेज हो गया है. भारती जिन्ता पार्टी ने दिल्ली में हिंसा के लिए कॉंग्रेस और सत्तारून आम आदमी पार्टी को जिम्यदा ठहराया है. केंद्रे मंत्री प्रकाश जावडेकर ने कहा कि दिल्ली जैसे शांतिपूर्ट शहर में जो हिंसा हुई उसके लिए सत्तारून आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस जिमेदा है क्योंकि ये लोग जूटी जानकारी फैला रहे हैं और हिंसा पर छुप हैं जावडेकर ने कहा कि दिल्ली में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के लोग हिंसा के लिए उकसाने का काम करते हैं बीजेपी नेता ने कहा कि दिल्ली के जामिया में कांग्रेस के आसिफ खान और आम आदमी पार्टी के विधाया का अमान तुल्ला पर आरूप है कि उन्हों पार्चा मौजूद थे इसे हिंसा की वज़ा से कुए नुक्सान के लिए आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस को माफी मांगनी चाहिए दिल्ली में तीन जगह थींसा की वार्दा थे हुई जामिया सिलंपूर जामा मशिद इसके आज पास जो भी घटना है हुई वो हम समने देखी है जामिया के यहां कॉंग्रेस के असिव खान और आम आदमी पार्टी के विधायत अमान तुला यह दोनों का रोल उन पर आरोप है कि उन्होंने जनता को उक्साया सिलंपूर में कॉंग्रेस के चौधरी मतिन एहमत और आमादमी पार्टी के इश्राख खान और कांसिलर अब्दूर रह्मान जामा मस्चित के यहां कॉंग्रेस के महमूत पराचा या तो उन पर एफायर है या तो उन पर आरोप है उनकी जाच चल रही है वहां के दिल्ली जैसे शांत शहर में लागरिक्ता कानून पर जान बुझकर माइनॉरिटी के मन में सम्रम पैदा करके जो आशांती का महोल तैयार किया और जो सारजनिक संपत्ति का नुक्सान हुआ उसके लिए कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी जिम्मेवार है उनको दिल्ली के जनता की माभी मांगनी चाहिए कॉंग्रेस नेेता जेपी अगरौवाल ने बीजेपी नेता प्रकाश चावडेकर पर पलट वार किया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के नेताओं पर आगजनी का आरोप लगाने वले पहले ये बताएं कि बीजेपी के कितने नेताओं के खिलाफ रेप के मुकदमे दर्ज दिल्ली हिंसा मामले में बीजेपी के पास जाँच का अधिकार है बीजेपी को जाँच कराने से मना कौन कर रहा है अगरवाल ने कहा कि आप बीजेपी को लोगों को गुम रहा करना बंद कर देना चाहिए दिसंबर महीने में जीस्टी कलेक्शन एक लाग तीन हजार एक सो चौरासी करोड रुपे रहा इससे पहले नवंबर में जीस्टी कलेक्शन कुल एक लाग तीन हजार चार सो बांदवे करोड रुपे रहा था बहीं अक्टूबर महीने में जीस्टी कलेक्शन पिच्यानवे ह 1380 करोड रुपे और सितंबर में 99,916 करोड रुपे था तो नात्मक अध्यन करें तो यह साफ होता है कि GST कलेक्शन में कुल 16 फीसदी बढ़ोतरी हुई है यह ब्रधी सालाना हिसाब से हुई है अरुनाचल प्रदेश के GST कलेक्शन में 124 फीसदी ज्यादा आया है दरसल सित नवंबर में GST कलेक्शन में 2.7 फीसदी गिरावट आई थी वहीं 5.3 फीसदी अक्टूबर में गिरावट आई थी केंद्रेस्तर पर नवंबर में कुल GST कलेक्शन 19,592 करोड रहा राजस्तर पर 27,144 करोड GST रहा वहीं 49,028 करोड इंट्रीग्रेटर GST रहा इसमें 20,948 करोड इंपोर्ट का भी हिस्सा शामिल है इसके साथ ही कुल 7,727 करोड का उपकर भी शामिल है मोके मंद्री भुपेश बगेहल ने प्रग्यास सिंग ठाकुर के साथ ही उत्तर प्रतेश के सीम योग्यादित तिनात और उमाभारती पर भी गेरुआ वस्तर धारन करने को लेकर जुबानी हमले किये उन्होंने कहा कि ये लोग गेर्वा वस्तर धारन कर अभी भी मोह माया में फसे हुए हैं ऐसे लोग साधू साध्वी कैसे हो सकते हैं पिछले दिनों प्रग्या सिंग ठाकूर एके यात्रा के दौरान फ्लाइट में सीट को लेकर एक अन्य यात्री के साथ उलश्ती हुई नजर आएं थी उन्होंने कहा है कि प्रग्या सिंग ठाकूर को साध्वी नहीं मानता क्योंकि साधू संध की वाणी में सैयम और मिठा होती है लेकिन वह तो मुझ खोलते ही जहर उगलती हैं उमा भारती हो चाहे प्रग्या ठाकूर किस प्रकार से जुमान खोलती है तो जहर उगलती है सियम भुपेश ने राज के लोगों को नए साल की शुभ काम नाय दी उन्होंने कहा कि नए साल में राज सरकार ने कुछ नए संकल पुलिये हैं हम प्रयासरत है कि कुछ ऐसा करे ताकि 36 गड़ भारत के मानचित्र पर सर्वों पर ही रहे उन्होंने गुजरे हुए साल को 36 कर के लिए उपलब्धियों भरा बताया और अपने एक साल के कारेकाल की उपलब्धियां भी गिनाई राइपुर में महापौर बनाने के भाजपा के दावे को उन्होंने खोकला बताते हुए कहा कि भाजपा हमारे संगठन में फूट की अब वहा फैला रही है उनका दाव व्हुदा भी झाया रहा शेहडळो और आसपास के दाविघना खोरा चाया रहा शेडोल उमडय रोड़ और शेहडोल जीवा रोड़ पर बाहन चलाने वालों को काफी दिक्टों का सामना करना पड़ रहा है ग्वाली और शेहर में पड़ रही कड़ाकी की ठंड ने बे ज पक्षी बताया जा रहा है शिप्पुरी में पारा साथ डिग्री दतिया में 1.4 शियोपुर में 4.6 टीकमगर में 2.2 गवालिय और नौगाउं में 3 खजराहों में 3.5 डिग्री दर्श किया गया बालाघाट इंदोर सहित कई जगह वारिश वी अगले दो दिनों में भुपाल दतिया, भिंड, ग्वालियर, मुरेना, शोपुर, उमरिया, अनुपूर, शेहडोल, छिंदवाडा, वा जबलपूर, सतना, सीथी, सिंग्रॉली, सागर में बारिश और उलवरिष्टी की संभावना है ुआर ग्वालियर, में इन दिनो सर्दी का प्रकोक चरम पर है, सर्दी में ठ्ठाई दशक का रेकाड़ तोर दिया है ऐसे में घरों में बच्चों और परिवारों को सर्दी से बचाने का एक मात्र साधन होता है रूम-हीटर लेकिन गौलियर के बाजारों से इन दिनों रूम हीटर पूरी तरीके से गायब हो चुके हैं तमाम दुकानों पर तलाशने के बाद भी रूम हीटर लोगों को नहीं मिल पा रहा है जबकि दुकानदारों का कहना है कि उन्होंने एडवांस में कमपनियों को भुक्तान कर रखा है लेकिन कमपनिया रूम हीटर की पूर्ती नहीं कर पा रही है दुगानदार तो यहां तक भी कहते हैं कि जैसे सरदी ने रिकॉर्ड तोड़ा है वैसे ही रूम हीटर की शॉटेज का पिछले आज साल का रिकॉर्ड उटा है रूम हीटर की तलाश में ग्रहाग भी एक दुकान से दूसरी दुकान पर पहुआ है पहुच रहे हैं लेकिन सभी जगहां एक ही जवाब मिल रहा है कि रूम हीटरों कलब नहीं है इस बीच दुकानदारों ने अपनी दुकानों पर नोटिस चस्पा कर रखे हैं जिस पर लिख दिया गया है कि कृपया हीटर मांग कर शर्मिंदा ना करें जबकि ग्रहाख हैं कि हर रोज बल्की पिछले साथ दिन से रूम हीटर के तलाश में पहुच रहे हैं लेकिन दुकानदारों से ना का जवाब मिलने के कारणवे दुकानदारों से निराश होकर लोट रहे हैं वो सर्दी के बज़े से मौसम कोई से हीटरों की सौटरेजी बहुत ज़्यादा चल लही है हम दस बारा दिन से बराबर लगातार आ रहे हैं हीटर मिली ही नहीं रहे हैं कल भी साम को आए थी अभी देखो खड़े हैं अब वो कह रहे हैं आज आ जाएंगे कल आ जाएंगे परड़े का दो सो तीन सो सप्लाई हो रहे हैं उनके फिर भी को प्रॉब्लम आ रही है गौलेर में सरदी के सितम की बात की जाए तो यह सितम अभी खत्म होने वाला नहीं है मौसम की मार से लोग परिशान है और मौसम विभाज भी खुद इस बात का एलान कर रहा है कि नहीं साल पर ठंड और कोहरे के साथ साथ बारिज भी हो सकती है ऐसे में लोगों को सरदी से निजाद दिलाने वाले सबसे आसान उपायर रूम हीटर की कमी परेशानी का कारण बनी हुई है जो की बच्चों, बुजर्गों, महिलाओं सब को परेशान किये हुए है किसे पता था कि हस्ता खेलता परिवार अचानक से खत्म हो जाएगा पाच समहू के एंटी पुनीत अगरवाल पूरे परिवार के साथ थे फार्म हाउस में पाच मजला इमारत है जिसमें निर्मार का कारय भी चल रहा है इस इमारत पर समान उतारने चड़ाने का काम जिस लिफ्ट से किया जाता है उसमें तक्निकी खराबी भी बताई जा रही है और इसी लिफ्ट का इस्तेमाल करना पाथ समू के M.D. पुनीत अगरवाल वा उनके परिवार के छे लोगों को महगा पड़ गया यह लिफ्ट पूरे परिवार के लिए काल साबित हुई लिफ्ट में तक्निकी खामी थी खामी के बावजूर पुनीत ने परिवार सहित इतना बड़ा जोखेम उठाया जिस से छे जिंदियां चली गई इस फार्म हाउस में निर्मार कार्य करने वाले ठेकेदार सलीम ने बताया कि लिफ्ट केवल सामान चड़ाने में तौल काटे की तरहां काम में आती है कभी कभी एक दो करम चारीस पे बैट जाते थे कुछ दिन से लिफ्ट रुक रुक कर चल रही थी लेकिन इसका तार खीचने पर ये जटके के साथ फिर चल परती थी 31 दिसंबर की शाम नए साल का जश्ट मनाने के लिए पुनीत अपने परिवार के साथ यहां आये तोच सहा से लबरेस थे लिफ्ट में चड़कर आठ लोग उपर की मनजिल तक पहुचे थे जब यह लिफ्ट नीचे आ रही थी तब पुनीत सहित परिवार के साथ लोग ही थे पुनीत का बेटा उपर रुख गया था जबकि पत्नी महमानों का स्वागत नीचे दर्वाजे पर खड़े होकर कर रही थी तकनीकी खामी के कारण उस समय भी लिफ्ट बीच में रुखी और तार खीचने पर छटके से चलने के बजाए पलट कर तूट गई इससे लिफ्ट में सवार सभी लोग सिर के बल फर्ष पर एक के उपर एक नीचे गिरे ये हादसा पुनीत की पत्नी और बेटे की आँखों के सामने हुआ आपको बता दे की पाथ समहू के एमडी पुनीत अगरवाल का नाम देश के बड़े कॉंट्रेक्टों में गिना जाता है इनका समहू पुलवा सड़क बनाने और हाईवे पर टोल प्लाजा चलाने के लिए देश भर में मशूर है अगरवाल पीपी मॉडल की शुरुआत करने वाले देश के चुनिंदा ठीकेदारों में से एक थे इन दोर में 2004 में सिंगहस्त के दौरान उन्होंने MR10 को पीपी पी मॉडल पर तयार किया था रेलवे ओवर ब्रिज भी बनाया था कंप्री के मालिक पुनीत खुद इतने बड़े इंजीनियर थे अगरवाल ने अपने बनाय पुलों और सडकों में भी तकनीकी और सुरक्षा का ध्यान रखा था लेकिन अपने आलिशान फार्म हाउस की मारत में वे शायद कहीं चूप कर गए इस हाथसे में खुद पात सम्हू के एमडी पुनीत अगरवाल उनकी बेटी दमाद नाती दमाद के जीजावा उनका बेटा जिन्दगी से हार गया जबकि दमाद की बेहन अभी गंफीर हाला पे है इक टावर बना हूँ है उसमें लिफ्ट लगी लिफ्ट दिवार के सारे सामान वगैरा दोने के लिए उपर ले जाए जाती हो वो लिफ्ट में ये परिवार साइद बेटे होए थे लिफ्ट उपर जाने के बाद में पल्टी है और उससे एक एजूल्टी है पीम अपना न इपना ओपिनियन देंगे उसके बाद ही जो भी होगा कारवाई करेंगे। वाले गरीब NCL के कई प्रोजेक्टों में प्राविट काम करते हैं। ऐसे में सभी लोग मंडाला ध्यक्षवा, पार्शय ज्यंत, देवेश, पांदे, विधायक, सिंग्रॉली, राम लल्लु वैश्य के साथ जिला कलेक्टर से मिलकर अपनी समस्या बताने पहुचे। लोगों ने बताये कि हम लोगों को प्राविट सिक्योरिटी गार्ड जुगी जोपडी खाली कराने की धमकी देता है। तो करीब हजार लोग बेघर हो जाएंगे और इस कडाके की ठंड में कहा जाएंगे। साथ ही लोगों ने यह आपत्ती भी जताए कि बड़े-बड़े भूमाफ्याओं ने कबजा करके अपने-पने महल बना लिये हैं। उनको NCL नहीं खाली करवा रहा। अब हम गरीबों के उपर घर खाली कराने के लिए जोड़ वर्दस्ती की जा रही है। Renault प्रवात्वरा चाहे वाजेन पर्योजना हो चाहे दुदिश वह पर्योजना हो इस समय उनको नोटिस दे करके फाली कराने के लिए उनके जोपणी जहाँ बनी हैं। उसके नोटिस के लिए यहाँ पर हमारे कालोनी वासी लोग विधायक जी के नेत्वित में हम लोग के साथ में सीजियम जीयम हमारे दुद्दी चुआ और जीयम जैन से इससे पहले बात भी हो गई थी उन्होंने आस्वासन लिया कि हम लोग जो तो उपर से हमारे इस तरह का है आदेश इस लिए नोटिस गई हुई है लेकिन प्रसासन इस तरह पर ही कोई बात हो सकती है तो आज सभी लोग हम लोग विधायक जी भी हमारे थे हम लोग सब लोग पूरे उस कालोनी के जो पर पट्टी के लोग है यहां पराय हुए थे सकारात्मा कुरूप में बात हुई है कालेक्टर साब से उन्होंने आस्वासन दिया है कि कोई बस्ती नहीं हटेगी हम लोगों ने उनसे बैठ करके बात किये हैं साथ में और उन्होंने कह हैं से संत हिर्दाराम नगर में हरी सेवा उदासीन आश्रम भीलवाडा का दो दिवसी वाशिक उसव संपन किया गया वाशिक महसव में महामंडलेश्वर हंस राम उदासीन का जनमोचसव भी बड़े ही धुमधाम से मनाये गया इस महसव के अंतिम दिवस पर भगवान शिव का महा रुद्रविशेक कर मंत्रोचार के साथ थावन कर पूर्ण आहुती दी गए उसके बाद सभी लोगों ने संत हिर्दाराम जी की कुटिया पर जाकर नमन किया इस अफसर पर महामंडलेश्वर हंस राम उदासीन ने कहा कि स्वामी हिर्दाराम जी महा संतवा साथगी की मिसाल थे उन्होंने सेवा इस्मरण के रास्ते पर चलने का संदेश दिया स्वामी जी ने नागरिक्ता बिल को लेकर कहा कि पेम मोदी एवम अमिश्याह ने यह सही कदम उठाया है क्योंकि पाकिस्तान में हिंदू समा सुरक्षित नहीं है उनकी बहु बेटियों के साथ जबरन धर्म परिवर्तन करवाया जा रहा है हम सब को मिलकर इस बिल का समर्थन करना चाहिए मेरा गड़ की सासंगत बुपाल की संगत ने देशी पर खूब यहाँ पे आये और सबकी तर्म मन से और वजन बंडारे की खूब शेवा की यह इसलिए की कि समाज में संस्कृति अपना सिंध्यत सनातन और अपने धर्म की रक्षा के लिए जगे जगे सत्पुर्षों को बुलाकर पूरे देव भूमी भारत से संतों को बुलाकर कारिक्रम में गोविनपूरा की विधायक कृष्णा गौर भी दर्शन करने पहुची और सभी संतों का आशिरवात लिया संतों ने रात्री में आयोजेत ससंग में उपस्थित शद्धालूओं को अपने प्रवचन से मंत्र मुग्ध कर दिया बड़ा दूश्रमानिया कहते हुए कि महा मननेश्वर कामे हंसराम दासिंजी का उनसिप का रवारत सोग इसंत इद्धालामजी की मद्धिम मनाए जाए हुए हम का आशिवात लेने का सोख़ट धर्म साथिया मद्धिम देश शाषन के खेल एवं युवा कल्यान तथा उच शिक्ष्यामंत्री जीतू पटवारी ने स्थानिये शाष किये कन्या महाविध्याले में 150 सीटेट ऑडिटोरियम वा कन्या चात्रवास का लुकारपन किया इसके बाद युवा समवाद कारिकरम में चात्राओं से समवाद किया जिसमें चात्राओं एवं प्रचारेस ने अपनी समस्यां सुनाते हुए कहा कि महाविध्याले में प्रोफेसरों के पदों को भरने एवं अन्य कन्या विध्याले बनाये जाने की जरूरत है वहीं मंत्री जीतु पटवारी द्वारा कलेक्टर को जल्द जमीन धूनने का आदेश दिया मुख्यमंत्री कमलनाद द्वारा भूमी पूजन कराने की घोशना भी की गई कारिक्रम में राजसभा, सांसद, राजमनी पठेल, रिवा सांसद, जनार्दन मिश्रा, सहित प्रशाषन के तमाम आला अधिकारी मुख्यूद रहे परेटन नगरी खजराहों में नए साल के स्वागत में देशी-विदेशी परेटक राद भर होटलों और रेस्टरेंट में जश्ट मनाते नजर आए होटलों में नए साल 2020 का आगास करने के लिए विशेश विवस्था की गई थी लोग रात में होटलों में लजीज खाने के साथ डीजे की धुन पर थे रखते रहें और जैसे ही राद बारा बजे सभी ने नए साल का स्वागत धुन धाम से किया सिंग रॉली में एबी वी पी द्वारा कन्या महाविध्याले सहित का इसकूलों में मैं भारतिय हूँ सपोर्ट CAA कारिक्रम का आयजन किया गया इस कारिक्रम में महाविध्याले की छात्राओं ने भारत का मांचितर बना कर यह प्रदर्शित किया नागरिक्ता संशुधन कानू से देश में निवास करने वाले किसी भी जाती धर्म संप्रदाइस से इसका कोई संबन नहीं है यह कानून पाकिस्तान अफगानिस्तान बंगलादेश से पिडित अलप संख्यकों को लाने के लिए बनाये गया है और इसका समर्धन हम सब को करना चाहिए इस कारिक्रम के माध्यम से महाविध्याले की समस्त च्छात्रां द्वारा यह प्रण लिया की सभी लोगों को इस कानून के बारे में जागरु किया जाएगा और देश में फैल रही भ्रांतियों को दूर किया जाएगा आज हम लोग ने विद्धार्थी परिशद की तरफ से भारत मा का तस्वीर बनाया था जिसमें की सारी बहनों ने भारत मा के तस्वीर के हर देश के किनारे किनारे बहन ने खड़ी होकर आज यह साब इतकी है कि हम घुसपेटी को कभी भी कत्ते भी अंदर नहीं आने देंगे चाहिए उनके लिए हम लोग के लिए कुछ भी करना पड़े और आज विद्धार्थी परिशद और यहां बैढ़न जिले की कन्या कॉलेज की बहने यह बताईए कि CAA को लेका NRC को ल कोट में कि CAA को लेका समर्थन दे रहे हैं कारेकरम के दौरान अखिल भारतिये विद्ध्यारती परिशद की राष्टे कारिकारणी सदासिवा जिला सहसायों जक पूर्णिवा सिंग जिला छात्रा प्रमुख प्रतिक्षा पांडे वरिष्ट कारिकरता आनंद पांडे के स कन्या महाविध्याले की समस्त च्छात्रें उपस्थित रही हैं इस दौरान पोडिमा सिंग ने कहा कि विपक्षी पाटियां लोगों के बीच भ्रम फैला रही हैं जो यहां भारत में लिवास कर रहा है उनके लिए इस कानून से फैन नहीं होना चाहिए लोग प्रमित ना कमला सरकार में खेल एवम युवा कल्यान मंत्री जीतू पटवारी का कारेकरताओं पर नाराजगी का वीडियो वारल हो रहा है रीवा में जीतू पटवारी एक दिवसी प्रवास पर पहुचे थे इसी दौरान उन्होंने रीवा सरकिट हाउस में प्रेस कान्फरेंस रखी लेकिन प्रेस कान्फरेंस वाले कमरे में कांग्रिस कारेकरताओं के जबरन वहां खुच जाने पर बहाँ धक्का मुक्की होने लगे इससे नाराज होकर जीतू पटवारी खुद कारेकरताओं को कमरे से बाहर करने लगे इस दौरान उन्हें जब खुद धक्का लगा तो वे गुस्से में आ गए और उन्होंने एक कार्यकरता को लात और पीठ पर धक्का मार कर कमरे से बाहर निकालने की कोशिश की इस घटना के बाद रिवा कॉंग्रेस के ब्रामर नेता पटवारी के इस क्रत से नाराग नजर आया और उन्होंने जीतु पटवारी के आलोशना की है इस घटना के बाद कई लोगों ने जीतु पटवारी के इस क्रत की निंदा भी की है और आप लोग जिस प्रकार से दम भर रहे हैं इसकी अकिर भारती ब्रामर समाज गोर निंदा करता है और मुख्यमंत्री जी से भी हम समाग करते हैं कि इस प्रकार के एते मंत्रियों को आप पत्काल प्रवास से निस्कासित करें अन्यता ब्रामर समाज उग्र आंदोलन करने में विवश हो जाएगा संगीत की स्वाद लहरियों से सांस्क्रित से घ़ियों आउंद जोपडि जोपड़ी से मेलों आपके हगा आप देख रहे हैं दखल न्यूज